हेलो फ्रेंड्स, आज हम जूलॉजी के वर्टिब्रेटा या chordata के क्वेश्चन करेंगे। प्रैक्टिस practice set thirty five है, तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन की। लेकिन इसमें एक आध क्वेश्चन ऐसे भी हो सकते हैं जो इनवर्टिब्रेट से आ गए हों। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है Wuchereria Wuchereria causes, Wuchereria bancrofti की बात कर रहा है। बुचरेरिया बैनक्राफ्टाई से कौन सी डिजीज होती है? एलिफेंटियासिस होती है, और ये आपको पता ही है। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अच्छा, ये आप मुझे ज़रूर बताइए कि स्प्रीड किसकी वजह से होती है, कौन सा मॉस्क्यूटो है जिसकी वजह से यह स्प्रीड होती है। अगला क्वेश्चन है इंटेस्टाइन ऑफ कार्निवोर्स फिश, जो कार्निवोर्स फिश हैं उनका इंटेस्टाइन कैसा होता है? तो देखो, जो हर्ब होता है उसको डाइजेस्ट करने में टाइम ज़्यादा लगता है, तो इसलिए हर्बीवोर्स जो फिशें होती हैं उनके इंटेस्टाइन लॉन्ग होती है, जबकि जो कार्निवोर्स होती हैं उनकी कैसी होती है? स्मॉल होती है, तो smaller than that of the herbivorous fish. अगला क्वेश्चन है which of the following is sea frog. Sea frog कौन सा है? तो जैसे कि हम जानते हैं जितने भी फ्रॉग होते हैं वे कहाँ होते हैं? फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, लेकिन फिर भी एक है जो पाया जाता है सी में। तो सी फ्रॉग कौन सा है? राना साइनोफ्लाइक्रिस, ठीक है, राना साइनोफ्लाइक्रिस है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Aestivation is a process of, देखो तो ए, एक होता है एस्टिवेशन, दूसरा होता है, दूसरा कौन सा होता है नहीं बताएंगे, ठीक है, वो आप खुद मुझे बताओगे। देखो, जब गर्मी में कोई जीव गर्मी में ना दिखाई दे, ठीक है, तो मतलब समर जो स्लीप होता है उसे क्या कहते हैं? एस्टिवेशन कहते हैं। और अगर ठंड में कोई सो रहा है तो हाइबरनेशन कहते हैं। बता तो दिए, यही करते हैं हम हर बार। तो इसे समर स्लीप, एस्टिवेशन को क्या कहते हैं? समर स्लीप कहते हैं। Chordae tendineae are a part of, chordae tendineae किसका पार्ट है? तो यह हार्ट का पार्ट है और यह हार्ट वेंट्राइकल का पार्ट है, ठीक है, तो ऑप्शन ए होगा यहाँ पे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Only one occipital condyle is found in the skull of, केवल एक ही ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल किस में पाया जाता है? तो ओनली वन पाया जाता है पिजन में। किसमें पाया जाता है? जो भी aves होती हैं या फिर ये कहें कि जो बर्ड्स होती हैं उसमें ओनली वन ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है which of the following is known as the living fossils. Living fossils किसे कहते हैं? तो जो लैटिमेरिया है ना, लैटिमेरिया को लिविंग फॉसिल कहते हैं। बाकी वो जो आप देख रहे हो लेपिडोसाइरेन, जो लेपिडोस्टेरियस और नियो सेरेडियस, तो ये तीनों क्या होती हैं कि यह लंग फिशेज हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Australian lung fish is called, Australian lung fish को क्या कहते हैं? तो जो ऊपर वाला क्वेश्चन था ना, आपने ऊपर वाले क्वेश्चन में देखा था लास्ट पिछले वाले क्वेश्चन में नियोसिरेडस, तो ठीक है वही होती है नियोसिरेटोडस। जो नियोसिरेटोडस होती है ना वो ऑस्ट्रेलियन लंग फिश होती है। अगला question, nail nail horn hoof और द derived from. तो देखो जो नेल होते हैं हमारे, जो नेल होते हैं, हॉर्न होते हैं, हुफ्स होते हैं, वे क्या होते हैं? ये सब के सब किससे बने होते हैं? कीराटिन से बने होते हैं। तो ऑप्शन सी इसके लिए सही होगा। इसी तरह से जो जो बीक होता है, मतलब जो चिड़ियों की चोंच होती है, वह भी कीराटिन से ही बनी होती है। ठीक, अगले आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। डाइस्टेमा क्या है? तो डाइस्टेमा एक जगह होती है, जब दो दांतों के बीच में खाली जगह पाई जाती है तो उसे कहते हैं डाइस्टेमा, अ गैप बिटवीन टीथ। अगला question, which is your true fish? True fish कौन सी है? तो आप जानते हो ना ट्रू फिश कौन सी है, जल्दी से बता दो। Flying fish, flying fish is your true fish. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Mast cell are found in the, mast cell कहाँ पर पाई जाती हैं? तो जो हमारा ब्लड है, सर्कुलेटरी सिस्टम, या फिर ये कहें कि जो हमारा कनेक्टिव टिश्यू, ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू है ना, तो यहाँ पर मास्ट सेल पाई जाती हैं। ठीक है, तो मास्ट सेल कहाँ पाई जाती हैं? कनेक्टिव टिश्यू में पाई जाती हैं। ठीक, और इनका काम क्या होता है? मास्ट सेल का काम क्या होता है? बाहर से आने वाले जितने भी दुश्मन हैं उनसे हमें बचाना। ठीक है, इनका यही काम है। अच्छा, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अच्छा, यही तो है, अगला क्वेश्चन यहीं पे है। हम्म, which fish or fish like animal bear suctorial mouth parts with hairy teeth and no jaw? पूछ रहे हैं ऐसी कौन सी फिश है या फिश लाइक एनिमल है जिसमें सक्टोरियल माउथ पार्ट पाए जाते हैं और हुरी टीथ पाए जाते हैं लेकिन जॉ नहीं पाई जाती। तो यह बात कर रहा है एग्नाथा की। ठीक है, जॉ लेस अगर एनिमल की बात करें तो वो कौन है? एग्नाथा। और एग्नाथा में कौन आता है? साइक्लोस्टोम्स। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बात कर बढ़ते हैं। The reason for the misty park flash, जो मिस्टी पार्क फ्लैश है, ठीक है, इसकी वजह क्या होती है? मिस्टी पार्क फ्लैश किसकी वजह से होता है, यह पूछने की कोशिश, यह पूछ रहा है। तो देखो जो misty park, misty park flash होता है वह किसकी वजह से होता है? सिस्टी सर्कस लार्वा की वजह से होता है। और सिस्टी सर्कस लार्वा किस में पाया जाता है? किसका लार्वा है यह? किसका लार्वा है? टीनिया सोलियम का लार्वा है। और इसकी वजह से जो डिजीज होती है वह कौन सी होती है? सिस्टी सर्किएसिस डिजीज होती है। सिस्टी सर्किएसिस डिजीज होती है और टीनियासिस डिजीज से भी ज़्यादा खतरनाक होती है। ठीक है, तो ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, which of the following are not echinodermal larva? इसमें से कौन सा है जो इकाइनोडर्मल लार्वा नहीं है? तो देखो जो इकाइनोडर्मल लार्वा की अगर बात करें कि कौन सा नहीं है, तो पिनारिया एंड ब्रैचियोलारिया दोनों ही हैं, इकाइनोप्लेक्टस और ओफियोप्लेक्टस ये दोनों भी हैं, ऑरिकुलेरिया और डोलेरिया ये भी हैं। लेकिन टर्नरिया एंड वेलियर की बात करें तो यह क्या है? अगर हम टर्नरिया की बात करें तो ये क्या है? बेलेनोग्लासस का लार्वा है। ठीक है, तो इस तरह से यह वाला ऑप्शन हो गया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Match list one with list second and select the correct answer.
तो यहाँ पर आपको मिलाना है लिस्ट वन को लिस्ट टू से, तो जल्दी से मिला के मुझे बता दो इसका आंसर कौन सा होगा। पहला ऑप्शन मैं बता रही हूँ ए सिलोमाटा। पहला क्या है? ए सिलोमेट है। और ए सिलोमेट कौन सा होता है? तो यहाँ पर चलो मिलाते हैं, ए सिलोमेट कौन सा होता है? ए सिलोमेट कौन सा होता है? फ्लैट वर्म। तो ऑप्शन ए का तीसरा हो गया फ्लैट वर्म। दूसरा एंटेरोसिलेक सिलोमेटा कौन सा होता है? तो एंटेरोसिलेक सिलोमेटा कौन सा होता है? किसमें एंटेरोसिलेक सिलोमेटा पाया, मतलब एंटेरोसिलेक सिलोम किसमें पाया जाता है? इकाइनोडर्म से पाया जाता है। तो बी का दूसरा ही होगा। अगला प्रोटोस्टोम, प्रोटोस्टोम किसमें पाया जाता है? तो प्रोटोस्टोम किसमें पाया जाता है? मोलस्का में पाया जाता है, मोलस्क में। और उसके बाद आता है पोरीफेरा। पोरीफेरा में कौन पाया जाता है? तो वीनस फ्लावर बास्केट जो होता है वह पोरीफेरा में पाया जाता है। अब नीचे वाले जो कोड है ए मिलाना आपका काम है, आप खुद मिला लेना। आगे बढ़ते हैं। Which of the following includes homeotherms only? इस ग्रुप में कौन से ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ होम्योथर्म है? ठीक है। अच्छा, होम्योथर्म का मतलब, होम्यो मतलब समान और थर्म मतलब क्या होता है? थर्म मतलब क्या होता है? टेम्परेचर। तो ये पूछ रहा है कि समतापी कौन से हैं। तो अगर हम समतापी की बात करें तो हमने बताया था कि जिनके शरीर पर बाल पाए जाते हैं, ठीक है, रोएं पाए जाएं या बाल पाए जाएं, वो सभी क्या होते हैं? होमोथर्म होते हैं। तो इसमें आती कौन कौन सी है? चिड़िया आती है और सभी मैमल आ जाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन में देख लो कौन कौन सा होगा। यहाँ पे क्रोकोडाइल है तो ये ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पर कौन है? व्हेल है, पिकॉक है और बैट है, और इन तीनों पे भी कवर, तीनों पर ही पाया जाता है, ठीक। तो अगला है सेल, अगला देखो सैलामेंडर, प्रोटोस्टर और लिजार्ड, तो यह भी नहीं होगा। अगला है सी हॉर्स, डॉग फिश और रैबिट। तो सी हॉर्स क्या है? एक फिश है, तो ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन बी। अगला question, the only lizard that is poisonous, एक इकलौती लिजार्ड जो कि पॉइजनस होती है वह कौन सी होती है? तो Heloderma is a poisonous lizard. Heloderma कैसी होती है? पॉइजनस लिजार्ड होती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which one of the following contains the maximum amount of nitrogen? Maximum amount of nitrogen किसमें पाया जाता है? तो जो यूरिया होता है उसमें 46% नाइट्रोजन पाया जाता है। तो मैक्सिमम नाइट्रोजन किसमें पाया जाता है? यूरिया में पाया जाता है। अगला, which one of the following is contain the maximum amount of nitrogen? Same question कहाँ से आ गया एक ही में। अगले क्वेश्चन की देखते हैं। Which one of the following feature is common between the protostomes and deuterostome? Deuterostome और प्रोटोस्टोम में कौन सा यहाँ पर पूछ रहा है क्या क्या सेम है। तो कहाँ तक होता है? मोलस्का तक क्या होते हैं? प्रोटोस्टोम होते हैं। इकाइनोडर्माटा से आगे के, इकाइनोडर्माटा और क्या आगे के जितने भी होते हैं, क्या होते हैं आगे, chordata, ये सभी क्या होते हैं, ड्यूटेरोस्टोम होते हैं। क्लीवेज पैटर्न दोनों में अलग होता है, एक में स्पाइरल दूसरे में radial. Mode of coelom formation दोनों में ही अलग होता है। प्रेजेंस ऑफ मिसेंट्री यह होता है, इसी वजह से हेमी कार्डाटा को पहले रखा गया था कार्डाटा में, लेकिन बाद में हेमी कार्डाटा को कहाँ पे रखा गया, नॉन कार्डाटा में। इसकी वजह यही थी, प्रेजेंस ऑफ मिसेंट्री, ठीक है। इसके बाद अगला है time of fixation of embryonic fate of the blastomeres, ये भी अलग होता है तो ये भी नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which type of blastula is found in the chick? Chick में कौन सा ब्लास्टुला पाया जाता है? तो चिक में ब्लास्टुला कौन सा पाया जाता है, डिस्को ब्लास्टुला होता है, ठीक है। इसी वजह से इसका क्लीवेज कैसा होता है, चिक का क्लीवेज कैसा होता है मुझे बता देना, ठीक है, मुझे नहीं बताना लेकिन याद कर लेना। अगला question, which one of the following statement is not true about the wild life sanctuary? Wild life sanctuary के बारे में कौन सी बात सही नहीं है? तो देखो जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होती है वहाँ पर फना और फ्लोरा दोनों को ही प्रोटेक्ट किया जाता है, ठीक है, फना और फ्लोरा को प्रोटेक्ट किया जाता है। वहाँ पर आप अपने जानवर नहीं चरा सकते, वहाँ से पेड़ पौधों को नहीं काट सकते, वहाँ के जानवरों को आप कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते हैं, लेकिन आप वहाँ पे जा सकते हैं, ठीक है। तो यह होता है फना इज प्रोटेक्टेड, यहाँ पे पूछ रहे हैं नॉट ट्रू, ठीक है, तो फना प्रोटेक्टेड है तो ट्रू है, ठीक है, और तो ये भी नहीं होगा। ग्रेजिंग इज प्रोहिबिटेड, तो यह भी सही बात है कि ग्रेजिंग वहाँ पे प्रोहिबिटेड है, तो ये भी नहीं होगा। हंटिंग इज प्रोहिबिटेड, वहाँ पर आप ना तो फ्लोरा को नुकसान पहुँचा सकते हो ना ही फना को, तो ये भी नहीं होगा। अगला, flora and other forest produce can be utilise, आप वहाँ की किसी भी चीज़ को यूटिलाइज नहीं कर सकते हो, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। साइटोक्रोम्स आर, साइटोक्रोम्स क्या होते हैं? तो ऐसे प्रोटीन जिनमें आयरन है, आयरन पोरफायरिन जो प्रोटीन होते हैं उनको क्या कहते हैं, साइटोक्रोम कहते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Pyloric extract contain the hormone, जो पाइलोरिक एक्सट्रैक्ट होता है उसमें कौन सा हार्मोन पाया जाता है? तो देखो जो पाइलोरिक एक्सट्रैक्ट होता है उसमें जो हार्मोन होता है, पाइलोरिक एक्सट्रैक्ट में जो हार्मोन होता है वो होता है गैस्ट्रिन, ठीक है। और पाइलोरिक एक्सट्रैक्ट जो होता है वे कहाँ, वो कहाँ पे होता है? तो पाइलोरिक किसका पार्ट है? स्टमक का पार्ट है। और स्टमक के पाइलोरिक पार्ट से जो हार्मोन सिक्रीट हो रहा है वो कौन सा है? गैस्ट्रिन है। तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। अगला है liver perform several functions, one of the these function. जो लीवर है वो बहुत सारे फंक्शंस को करता है, बहुत सारे काम करता है, उसमें से एक फंक्शन की ये बात कर रहा है कि कौन सा फंक्शन इसमें से है जो कि लीवर करता है। तो यहाँ पर देखो जो, अ, लीवर है वो क्या काम करता है यहाँ पे, तो ग्लाइकोजेनेसिस का जो काम है, ग्लाइकोजेनेसिस का मतलब कि ग्लाइकोजन से ग्लूको ग्लूकोज से ग्लाइकोजन का जो निर्माण हो रहा है वह क्या कहलाता है, ग्लाइकोजेनेसिस कहलाता है, मतलब कि ग्लूकोज से ग्लाइकोजन का, ठीक है। तो क्या है, ग्लाइकोजेनेसिस है। और यह काम होता कहाँ पे, लीवर में होता है। तो यहाँ पर नोट कर लो, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ग्लाइकोजेनेसिस हो गया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Carbon dioxide is mostly carried by blood in the form of, जो कार्बन डाइऑक्साइड है वह ब्लड में क्या होता है, ब्लड उसे लेके जाता है, तो किस फॉर्म में लेकर आता है, तो सबसे ज़्यादा वो जो लेके जाता है वो होता है बाइकार्बोनेट फॉर्म। सबसे ज़्यादा क्या होता है, बाइकार्बोनेट फॉर्म। और बाइकार्बोनेट फॉर्म में मोस्टली सेवेंटी परसेंट जो कार्बन डाइऑक्साइड है तो वो बाइकार्बोनेट के फॉर्म में ही जाती है, ठीक है, सेवेंटी परसेंट तक जाती है। और मोस्टली जो सेवन परसेंट जाती है वह जाती है ब्लड प्लाज्मा के थ्रू जाती है, ठीक। उसके बाद अगला क्वेश्चन है Malpighian tubules are meant for, जो मैल्पीघियन ट्यूबुल्स हैं उनका क्या काम होता है, तो मैल्पीघियन ट्यूबुल्स का आप जानते ही हो क्या काम होता है, क्या काम होता है उनका काम, मैल्पीघियन ट्यूबुल्स का क्या काम है, एक्सक्रीशन, ऑप्शन डी। और जो मैल्पीघियन ट्यूबुल्स हैं उसमें क्या क्या होता है, ग्लोमेरुलस और बॉमन कैप्सूल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एंजाइम ल्यूसीफेरेज, नाम से ही समझो ल्यूसीफेरेज, तो ल्यूसीफेरेज एंजाइम क्या काम करेगा, act on leucine to break into the water and ammonia, no, it formed in the Lucifer, it formed in the Lucifer, तो ये तो ऐसा कुछ है नहीं। Act on a substrate to cause bioluminescence, option C is right answer. Act on the जो ल्यूसीफेरेज एंजाइम है उसकी वजह से क्या होता है, बायोल्यूमिनेसेंस। यह लाइट एमिटिंग एंजाइम होता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है the cranial nerve responsible for the taste in human beings, जो ह्यूमन बींग्स में क्रैनियल नर्व होती है जो रिस्पॉन्सिबल होती है टेस्ट के लिए, किसके लिए, टेस्ट के लिए, वह कौन सी होती है। तो मैं चाहती हूँ कि मैं आप इसे आपके लिए छोड़ दूँ, आप इसे कर लोगे, लेकिन थोड़ा सा इसमें गलती है, लेकिन फिर भी आप लोग कर लोगे, इसको कर सकते हो, ठीक है। तो इसे मैं आपके लिए छोड़ दूँ। अच्छा चलो थोड़ा सा बताते हैं। पहला ऑप्शन नहीं होगा, क्यों नहीं होगा कि जो पहला है, पहली क्रैनियल नर्व कौन सी है, ऑल फैक्ट्री है। ऑल फैक्ट्री किस लिए होती है, गंध के लिए होती है, मतलब नोज से रिलेटेड है। दूसरी कौन सी है, ऑप्टिक है, ऑप्टिक यानी देखना, और यह आंखों से रिलेटेड है, ठीक है। तो पहली और दूसरी तो बिल्कुल ही नहीं होगी।
उसके बाद अगर तीसरी की बात करें तो वो है ऑक्यूलोमोटर। ऑक्यूलोमोटर भी हमारी आंखों से रिलेटेड है। और चौथी होती है ट्रोक्लियर। ट्रोक्लियर भी हमारी आंखों से ही रिलेटेड है। जो ऑक्यूलोमोटर और ट्रोक्लियर है, या जो हमारी आई बॉल्स होती हैं, जो ऑक्यूलोमोटर है वो हमारी आई बॉल्स के मसल्स जो होती हैं, जो हमारी आई बॉल्स की जो मसल्स हैं उनको हिलाने डुलाने का काम करती है। इसी वजह से हम लोग दाएं बाएं ऊपर नीचे जैसे देख सकते हैं ना, एक सेकंड रुक जाओ, ठीक है। फोर्थ जो है वह क्या है, ट्रोक्लियर है। और ट्रोक्लियर क्या काम करता है, यह भी हमारी आई से ही रिलेटेड है, आईज मसल से ही रिलेटेड है। जैसे कि अब आप अपने नोज को देख पाते हो ना, नोज को, ठीक है, और दाईं तरफ अगर देखो या फिर बाईं तरफ देखो तो उस समय जो मसल्स काम कर रही होती है वह ट्रोक्लियर नर्व से रिलेटेड होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए भी नहीं होगा, ऑप्शन बी भी नहीं होगा। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी में क्या है, तीसरा है, या तीसरा क्या है, ऑक्यूलोमोटर हो गया। और उसके बाद अगर हम नौवें की बात करें तो नाइन्थ कौन सा होता है, नाइन्थ कौन सा होता है, नाइन्थ कौन सा होता है। तो मैंने आपके इसके लिए आपको एक ट्रिक बताई थी, ओटा triple O double T A, ओटा फैग, एफ ए जी, ठीक है, और वी ए एच, ओटा फैग वाह, ठीक है। तो ट्रिपल ओ हटा दो, डबल टी हटा दो, छः हो गए, सात आठ नौ, ठीक है। तो यहाँ पर जी है और जी से रिलेटेड कौन सा आता है, ग्लासोफेरेंजियल। तो यहाँ ए भी नहीं होगा, क्यों, वो जीभ से रिलेटेड है, मतलब टंग से रिलेटेड है, तो ये हो सकता है। लेकिन थर्ड वाला जो है वो है क्या, ऑक्यूलोमोटर है। हम्म, तो यहाँ पे जो नाइन है वो है ग्लासोफेरेंजियल, लेकिन जो थर्ड है वह कहाँ से रिलेटेड है, थर्ड क्या है, ऑक्यूलोमोटर है, तो ये वाला भी नहीं होगा। उसके बाद आते हैं eleven and twelve, option number D. तो यह होगा, लेकिन क्यों होगा ये आप बताइएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, bile help in the digestion of fat. जो बाइल होता है वह फैट के डाइजेशन में हेल्प करता है, लेकिन ये हेल्प होता कैसे है, मतलब कैसे करता है ये हेल्प, क्या करता है इसमें। तो ये क्या करता है, बाइल का एक ही काम है, ये क्या करता है, इमल्सीफाइज करता है, फैट को क्या करता है, इमल्सीफाइज करता है। अच्छा, बाइल सिक्रेट कहाँ से होता है, लीवर से होता है, ठीक है। बाइल में कोई भी एंजाइम नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए तो बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि इसमें एंजाइम होता ही नहीं है, ठीक है। बाइल में होता है क्या, कुछ सॉल्ट होते हैं और सोडियम ग्लाइकोलेट होता है, तो इसकी वजह से ये पहला वाला काम तो बिल्कुल नहीं कर सकता है। तो ये क्या करता है, फैट को इमल्सीफाइज करता है। अगला क्वेश्चन, पोडोसाइट्स, जो पोडोसाइट्स हैं वे क्या हैं। तो जो पोडोसाइट्स हैं ना वे क्या हैं, जो बॉमेन कैप्सूल होता है, बॉमेन कैप्सूल, इस बॉमेन कैप्सूल की एपिथेलियल सेल्स हैं। क्या है, बॉमेन कैप्सूल की एपिथेलियल सेल्स होती हैं पोडोसाइट्स। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
The cation of the, the caution of, of the following element is necessary for coagulation. सीधी सी बात समझो कि कैल्शियम जो होता है वह किस लिए ज़रूरी होता है? कोआगुलेशन के लिए, ठीक है। बिना कैल्शियम के ब्लड कोआगुलेशन नहीं हो सकता। तो इसमें ऑप्शन कौन सा होगा? कैल्शियम होगा, ऑप्शन बी होगा, ठीक है। अच्छा, क्यों, कैसे ज़रूरी होता है? तो कैल्शियम आयन क्या करता है? प्रोथ्रोम्बिन को चेंज करता है थ्रोम्बिन में, ठीक है। प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में चेंज करने का काम कर, कौन करता है? कैल्शियम आयन करता है। तो इसीलिए यह जरूरी होता है ब्लड कोआगुलेशन के लिए। फिर थ्रोम्बिन चेंज होता है फाइब्रिन में और, और नहीं, थ्रोम्बिन फाइब्रिनोजेन फिर चेंज होता है जब फाइब्रिन में, तो वहाँ पे भी ये थ्रोम्बिन की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे मतलब अगर हम कहें तो प्रोथ्रोम्बिन से चेंज करने में, थ्रोम्बिन में चेंज करने में एक कैल्शियम आयन जरूरी होता है। और जब फिर जब फाइब्रिनोजेन से फाइब्रिन में चेंज हो रहा है तो वो थ्रोम्बिन यहाँ पर आके जुड़ जाता है, फिर ये दोनों मिलके यहाँ पे फाइब्रिन में चेंज होते हैं और फिर वो बनता है, फाइब्रिन बन जाता है और जो ब्लड को कोआगुलेट करने में हेल्प करता है। अगला है ट्राइप्सिनोजेन। जो ट्रिप्सिनोजेन होता है इसके बारे में is activated into active trypsin. जो ट्राइप्सिनोजेन है वह एक्टिवेट होता है, किसमें होता है? ट्राइप्सिन में। किसके द्वारा होता है, किससे होता है? तो ये होता है एंटेरोकाइनेज एंजाइम की वजह से। एंटेरोकाइनेज जो एंजाइम है वह सिक्रीट कहाँ से होता है? इंटेस्टाइन से सिक्रीट होता है, ठीक है। और ये क्या करता है, जो ट्रिप्सिनोजेन होता है वह इनएक्टिव होता है, इनएक्टिव फॉर्म हुआ है, ठीक है। जब भी जेन है तो क्या है, इनएक्टिव फॉर्म है, जैसे कि फाइब्रिनोजेन इनएक्टिव फॉर्म है, ठीक है। तो इसी तरह ये भी क्या है, इनएक्टिव फॉर्म है। और ये जब चेंज होगा ट्राइप्सिन में तो ट्राइप्सिन क्या होगा, एक एक्टिव फॉर्म हो जाता है, ठीक है। तो यह हो गया एंटेरोकाइनेज। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The following is not of not an enzyme of biological oxidation. इसमें से कौन सा है जो बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन का एंजाइम नहीं है? तो, तो आपको साफ दिख रहा है, सीधे सीधे दिख रहा है, कौन सा है जिसको आप बहुत बेहतर जानते हो, साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन क्या है? यह एक बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन एंजाइम नहीं है, ठीक है। है क्या फिर? हार्मोन है। अगला question, B lymphocyte cell are produced in. B lymphocyte cell जो होती हैं कहाँ पे प्रोड्यूस होती हैं? बोन मैरो में। सीधा सा आंसर बोन मैरो। अगला question, Embden Meyerhof pathway represents. E M P pathway क्या होता है? ई एम पी पाथवे में क्या होता है? इसको हम कह सकते हैं ग्लूकोज से पायरुविक, वो जो पायरुविक एसिड बनता है वह होता है E M P pathway, ठीक है। तो ई एम पी पाथवे आपको समझ में आ गए। ऑप्शन कौन सा है यहाँ पे? ऑप्शन पहला ही है, step wise degradation of the glucose to pyruvic acid, यही होता है ई एम पी पाथवे, ठीक है। इसको और क्या बोलते हैं हम? ग्लाइकोलिसिस। क्यों? क्योंकि इसमें टूटता कौन है? ग्लूकोज, ठीक है। अगला question, light sensitive pigment of the human eye is known as, जो लाइट सेंसिटिव पिगमेंट है ह्यूमन आई में, वह पिगमेंट कौन सा है? तो रोडोप्सिन है। कौन सा है? रोडोप्सिन। ऑप्शन बी सही होगा इसके लिए। अच्छा, ये बनता किससे है? अगले क्वेश्चन में आपको इसका आंसर मिल जाएगा। Night blindness is caused by the deficiency of, जो नाइट ब्लाइंडनेस होता है, रतौंधी होती है, वह किसकी वजह से होती है? विटामिन ए की वजह से होती है। और विटामिन ए किसको बनाता है? रोडोप्सिन पिगमेंट को बनाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The process by which ATP molecules are formed from ADP, कौन सी प्रोसेस है जिसमें कि एटीपी मॉलिक्यूल एडीपी से बनते हैं? ADP change into the ATP, जल्दी से बता दो कौन सा है वो? फास्फोराइलेशन। फास्फोराइलेशन की प्रोसेस में ऐसा होता है, क्या बनता है? एटीपी का निर्माण होता है, ठीक है। अगला question, parathyroid gland is essential for the maintenance of, जो पैराथायराइड ग्लैंड है वह किसका मेंटेनेंस करती है? तो कैल्शियम लेवल का, सीधी सी बात, कैल्शियम लेवल का, नॉर्मल कैल्शियम लेवल, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Fats in our body are formed, हमारी बॉडी में फैट का निर्माण कब होता है, कब बनता है फैट? तो जब सबके पास फैट पूरा पूरा हो जाएगा तो फिर बाकी फैट बनेगा। तो यह कब बनता है? जबकि ग्लाइकोजन का स्टोर हो जाता है, ग्लाइकोजन लीवर में स्टोर हो गया, ठीक है, मसल्स में भी हो गया, अब पूरी तरह हर जगह पे कंप्लीट हो गया है, कहीं भी कमी नहीं है, तो फिर निर्माण होता है फैट का। मोटापा कब आएगा? जब लीवर, जब पूरी तरह संतुष्टि हो जाएगी लीवर को और हमारी जो मसल्स हैं वे संतुष्ट हो जाएंगी ग्लाइकोजन से, उसके बाद निर्माण होता है मोटापे का, जिसे कहते हैं फैट, ऑप्शन सी। अगला question, ctenoid and cycloid scales are found respectively, जो टेनाइड एंड साइक्लॉइड स्केल्स हैं वे किस में पाई जाती हैं? तो टेनाइड के बारे में बताएं तो ये तो सीधी सीधी रोहू में पाई जाती है, ठीक है, और साइक्लाइड किस में पाई जाती है? फिर अमिया में पाई जाती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। <clears throat> खत्म हो गया, इतना ही था। आप मुझे बताना वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching my video. और इसके बाद मैं कौन सा वीडियो लेके आऊँ आपके लिए, बताना कमेंट बॉक्स में। कुछ दिनों से हाँ आ, आप लोगों में से एक कमेंट आया था सॉइल पर वीडियो लेके आइए। देखो सॉइल पे क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, तो अभी टाइम बहुत कम है, तो मुझे लग रहा है मैं उस पर वीडियो लेके आऊँ जो बहुत ज़्यादा, जिससे क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा आते हैं, ठीक है। तो सॉइल से रिलेटेड क्वेश्चन इतने कम आते हैं, इसलिए मैं उस पर लाना वीडियो चाहती नहीं हूँ, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ और किस पे मैं वीडियो लेके आऊँ। Thank you.